शिक्षा ना कीवल आपको अपना अधिकार दिलाती है बलकि शिक्षा एक ऐसा हत्यार है जो आपको दुनिया में अपने और अपने परिवार के लालन पालन के लिए भी तयार करती है यह साबित कर दिखाया है उजयन के 26 साल के ही हुआ अधित्य देवडा ने अधित्य ने MBA पास आउट होने के बावजूद किसी मल्टी नैशनल कंपनी में नौकरी करने की बजाए अपना परंपरिक परिवारिक वेफसाय चुना और अपने हेर कटिंग के इसी वेफसाय के विश्व में अपनी इक अलग पहशान बनाई अधित्य का कहना है कि कोई भी काम छोटा बड़ा नहीं होता और हर काम आपको उचाई तक ले जाता है अधित्य ने 2021 में MBA किया इस दोरान अधित्य को कई मल्टी नैशनल कंपनियों ने कॉलेज केंपस इंटर्व्यूद किये जिसमें वो चुने भी गए मोटी सेलरी ओफर होने के बावजूद भी आधित्य ने अपने पारिबारिक बिजनस को उचाई तक ले जाने की ठान ली उन्होंने MBA करने की बाद हेर कटिंग की अपनी दुकान पर काम करना शुरू किया और फायर कटिंग जैसी बड़े शेहर का वीडियो देखा जो कि 10 स्कैची से लोगों के हेर कट करता था ये वीडियो देखकर मुझे लगा कि ऐसा कुछ मैं भी कर सकता हूँ धीरे धेरे इसी तरीके से हेर कट करना शुरू किया इस दोरान मैंने इरान के एक व्यक्ति को 22 स्कैची और पाकिस्तान के एक व्यक्ति को 24 स्कैंची से हेर कट करते हुए देखा जिसकी बाद में लगतार 28 स्कैंची से हेर कट करने का अभ्यास करता रहा और इसमें मुझे सफलता भी मिली इस हुनर को उन्होंने जब इंडिया बुक की अधिकारियों को बताया तो भारत में रिकॉर्ड बन गया इसकी बाद गोल्डेन बुक ओफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अधित्य का नाम दर्श हो गया परिवार ने सभी ने मुझे अप्रोच किया कि आप कुछ यूनिक करो तो इसके तयाद मैंने अपने सीजर्स की प्रेक्टिस स्टाट की दो, चार, आट, दस, बारा यसे करते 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 22 कीजर्स पेले हिरान के हैरिस्टिस के नाम पर जो की गिनीज बुक ओफ रिकॉर्ड है जो की मैं ब्रेक कर चुका हूँ आज 28 सिजर्स से हैर्कट करके यह रिकॉर्ड भारत के नाम हो चुका है आपको बता दे एक साथ 28 कैंचियों का इस्तमाल कर हेर कट करने वाली आदित्य देवडा के हुनर को टीवी सोस में भी दिखाए गए है हुआ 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 है